Hey everyone, this is Purushottam here and once again welcoming you to Genius Academics. आज हम डिस्कस करने वाले हैं केस स्टडी क्वेश्चंस को, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इसके हम क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने वाले हैं आज के इस क्लास में। तो अब तक आपने हमारे चैनल Genius Academics को सब्सक्राइब नहीं किया है देन सब्सक्राइब नाउ, क्योंकि रोज ही ऐसे सेशंस आ रहे हैं Genius Academics पर जो आपके बोर्ड्स के प्रिपरेशन को और भी स्ट्रॉन्ग करेगी। तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि सेशंस आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप बोर्ड्स की प्रिपरेशन अभी से ही स्टार्ट कर सको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा क्लास, जो कि होने वाला है केस स्टडी क्वेश्चंस पर। तो केस स्टडी क्वेश्चंस में आपको इस तरीके से एक पैराग्राफ दे दिया जाता है, फिर उस पे बेस्ड हमें फोर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और चारों एक एक मार्क्स के होते हैं। तो दो क्वेश्चंस ही अभी आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं और दो क्वेश्चंस है नेक्स्ट स्लाइड में। तो इस तरीके से आपको पैराग्राफ दिया रहेगा जिसे आपको थोरली रीड कर लेना है एक बार और बाद में फिर क्वेश्चंस को अटेंड करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस को रीड करना। तो पहले हमें पैराग्राफ रीड करना है thoroughly. Shweta bought a potted rose plant from her nearby nursery. She loved her plant so much that she kept the plant in the dark corner of her bedroom. After few days, her plant eventually started to dry, though she provides water to her plant every day. तो इसमें ऐसा लिखा है कि श्वेता जो है उसने एक पास के नर्सरी से एक प्लांट लेके आया, रोज प्लांट, और वो अपने प्लांट को बहुत ही ज़्यादा प्यार देती थी कि उसने है ना अपने प्लांट को अपने पास रखने के लिए उसने अपने बेडरूम में एक कॉर्नर में उसे रख दिया। पर कुछ दिनों के बाद उसने प्लांट्स लाया, एकदम अच्छा प्लांट लाया, पर कुछ दिनों के बाद उसका प्लांट जो है वो सूखने लगा, जबकि वो उसमें रोज ही पानी डालती थी, फिर भी उसका प्लांट सूखने लगा, श्वेता का प्लांट। तो आपका फर्स्ट क्वेश्चन अब पूछना, पूछा गया है कि which requirement is not fulfilled by the rose plant, यानी कि कौन सा, कौन सी कमी आ गई, कौन सी रिक्वायरमेंट प्लांट को नहीं फुलफिल कर पा रहा है वो। तो पहला ऑप्शन वाटर, तो वाटर है क्या, श्वेता अपने प्लांट्स को पानी नहीं देती थी, तो ये रॉन्ग हो गया ऑप्शन, क्योंकि श्वेता तो रोज ही अपने प्लांट में पानी डालती थी, तो इसकी कमी तो नहीं हुई थी। फिर क्या कार्बन डाइऑक्साइड की कमी हो गई थी? भाई बेडरूम में उसे रखा था, किसी जार में उसे पैक नहीं कर दिया था कि उसे सी ओ टू नहीं मिल रहा होगा, उसे कार्बन डाइऑक्साइड भी मिल रहा था, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। तीसरा ऑप्शन है सनलाइट, तो हाँ उसे रूम में रखा था वो भी डार्क कॉर्नर में, कॉर्नर में उतनी सनलाइट नहीं पहुंचती, तो हो सकता है कि सनलाइट की कमी की वजह से उसका प्लांट सूखने लगा, क्योंकि हमने फोटोसिंथेसिस में पढ़ा था कि प्लांट को खाना बनाने के लिए सनलाइट की भी जरूरत पड़ती है, और इधर तो प्लांट को सनलाइट नहीं मिल रहा, तो इधर आंसर क्या हो जाएगा आपका, सनलाइट। तो आंसर इधर होगा सनलाइट।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, ये देखो अगर आप कंफ्यूज भी हो जाए ना तो आप कौन सा मेथड अपनाना, एलिमिनेशन मेथड। इसमें से अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा है कि कौन सा ऑप्शन होना चाहिए तो आप एलिमिनेट करो। आपको लगना चाहिए कि हाँ ये तो हो नहीं सकता, जैसे कि इधर वाटर दिया है तो इसको काट दो पहले ही, क्योंकि हमें पता है कि श्वेता क्या करती थी, रोज ही अपने प्लांट्स को पानी डालती थी, तो पानी की तो कमी कभी नहीं हो सकती। तो इस पर आपको सीधे क्या कर देना है, क्रॉस लगा देना है। ओके, फिर CO2 की बात आई तो कार्बन डाइऑक्साइड तो हमारे एयर में ही प्रेजेंट है, तो क्या प्लांट तक हवा नहीं पहुंच पा रही थी, ये भी गलत ऑप्शन है। एयर हर जगह होता है, ये आपको पता है, तो एयर भी नहीं हो सकता। आप बचा सनलाइट, तो सनलाइट राइट ऑप्शन है। ओके, इस तरीके से आप एलिमिनेट भी करके राइट आंसर चूज कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which process got disturb in the plant. अब देखो प्लांट को सनलाइट नहीं मिल पा रहा है तो कौन सा प्रोसेस डिस्टर्ब हुआ, कौन सा प्रोसेस जो है प्लांट परफॉर्म नहीं कर पा रहा है, तो इसका आंसर क्या होगा, फोटोसिंथेसिस। आपको पता चल ही चुका होगा कि प्लांट क्या नहीं कर पा रहा, सनलाइट की कमी की वजह से वो फोटोसिंथेसिस नहीं कर पा रहा, वो ब्रीथिंग नहीं कर पा रहा, रॉन्ग है भाई, एक्सक्रीशन नहीं कर पा रहा, रॉन्ग है, वो क्या नहीं कर पा रहा है, फोटोसिंथेसिस नहीं कर पा रहा, इसकी वजह से वो अपना खाना नहीं बना पा रहा। अब चलिए इसके और दो क्वेश्चंस को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्ड क्वेश्चन उसी केस स्टडी क्वेश्चन का कि how plants prepare survived for few days without performing photosynthesis, यानी कि बिना फोटोसिंथेसिस परफॉर्म किए भी प्लांट कुछ दिनों तक कैसे सर्वाइव कर पाई, वो कुछ दिनों के बाद सूखने लगी, तो वो इतने दिनों तक कैसे वो अपना मतलब गुजारा कर रही थी, जबकि वो खाना नहीं बना पा रही थी, फिर भी वो कैसे इतने दिनों तक रह पाई। तो इसका आंसर क्या होगा, due to presence of starch. हमने हमेशा से ही पढ़ा है कि प्लांट कभी भी लिमिटेड खाना नहीं बनाती है, वो एक्स्ट्रा खाना बना के स्टोर कर लेती है, ताकि वो कभी कभी आपने देखा होगा कि बारिश के सीजन में क्या होता है, कभी कई दिनों तक धूप नहीं निकलते, तो क्या प्लांट डेड हो जाते हैं क्या? नहीं डेड होते, वो तभी भी जिंदा रहते हैं। क्यों जिंदा रहते हैं? क्योंकि उनके अंदर एक्स्ट्रा खाना स्टोर रहता है, और उस एक्स्ट्रा खाने को हम क्या बोलते हैं, उसको हम स्टार्च बोलते हैं। तो हर प्लांट में ये स्टार्च होता है। तो जो हमारा रोज प्लांट था प्लांट था उसमें भी स्टार्च प्रेजेंट था, यानी कि उसने भी एक्स्ट्रा फूड बना के रखा था, जो उतने दिनों तक श्वेता ने उसे डार्क कॉर्नर में रखा ना, तो तब वो उस खाने को यूज कर रहा था, पर जब वो भी खाना खत्म हो गया तो वो प्लांट सूखना चालू हो गया। ओके, तो प्लांट के पास हमेशा एक्स्ट्रा खाना होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, स्टार्च। और वैसे ह्यूमंस में भी होता है, हम फास्ट रखते हैं तो क्या ऐसे थोड़ा ना होता है कि हम कुछ काम नहीं कर पाते। जब भी हम एक दिन के लिए अगर आप कोई फास्ट रखते हो तो आप खाना नहीं खाते, फिर भी आप हर काम कर पाते हो। कैसे? क्योंकि हमारी बॉडी भी एक्स्ट्रा खाने को स्टोर करके रखती है, ताकि आप खाना नहीं भी खाओ तो कुछ दिनों तक आप आराम से कुछ भी एनर्जी पा सकते हो। आपकी बॉडी के पास उतनी एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ फूड होता है, जिसे हम ग्लाइकोजन बोलते हैं।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है what would you suggest to Shweta for keeping her rose plant healthy? यानी कि आप श्वेता को क्या सलाह दोगे ताकि उसका प्लांट जो है वो हमेशा हेल्दी रहे। तो इसमें पहला ऑप्शन है आपका she should keep her plant in dark place. क्या आप श्वेता को ये सजेस्ट करोगे कि उसे अपने प्लांट को एक अंधेरे प्लेस में रखना चाहिए, एक अंधेरे जगह पे रखना चाहिए? कभी नहीं, इससे तो उसका प्लांट और डेड हो जाएगा। तो ये ऑप्शन को कर दो एलिमिनेट। अब सेकंड क्वेश्चन, सेकंड ऑप्शन है, not question, plant should have access to water, CO2 and sunlight. यानी कि हमें उसे सजेस्ट करना चाहिए कि उसके प्लांट के तक वाटर भी पहुँचना चाहिए, कार्बन डाइऑक्साइड भी पहुँचना चाहिए और सनलाइट भी पहुँचना चाहिए। तो हाँ, ये सही लग रहा है। थर्ड ऑप्शन पढ़ते हैं, she should trans, transplant her rose in a bigger pot. यानी कि हमें ऐसे बोलना चाहिए कि उसे एक छोटे पोट से निकाल के बड़े पोट में लगा दो। तो ये इतना सूटेबल आंसर नहीं है। तो इसका हमारा बेस्ट ऑप्शन कौन सा है? सेकंड ऑप्शन, यानी कि B, plant should have access to water, carbon dioxide and sunlight. ये तीनों चीजें उसे मिलेगी तो वो आराम से अपना खाना बना लेगा और वो हमेशा से हेल्दी रहेगा। ओके, तो ये थे क्वेश्चंस हमारे केस स्टडी फर्स्ट के। अभी हम नेक्स्ट केस स्टडी को देखते हैं। नेक्स्ट केस स्टडी क्वेश्चन आ गया है हमारा। इसमें अगेन हमें एक पैराग्राफ दिया है और उस पर बेस्ड फोर क्वेश्चंस होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक बार हमें इसे थोरली रीड कर लेना है पैराग्राफ को। तो चलिए रीड करते हैं। Raju received a project from his science teacher to draw human alimentary canal. During making of his project, he got confused in labeling the parts of the human alimentary canal. Can you help in preparing his project? यानी कि राजू एक स्टूडेंट है, उसको एक प्रोजेक्ट मिला है कि उसे ह्यूमन एलिमेंट्री कैनाल ड्रॉ करना है। ह्यूमन एलिमेंट्री कैनाल हमने पढ़ा था ना हमारे सेशंस में कि ये जो ये आपको दिख रहा है ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर, ये क्या है हमारा ह्यूमन एलिमेंट्री कैनाल है। तो वही राजू को प्रोजेक्ट मिला है कि उसे ड्रॉ करना है ह्यूमन एलिमेंट्री कैनाल। उसने ड्रॉ भी कर लिया, पर जब वो पार्ट्स के नाम लिख रहा था, जब वो लेबल कर रहा था, तब वो कंफ्यूज हो गया कि इस पार्ट्स का नाम क्या था। तो उसने ए बी सी डी ऐसा करके छोड़ दिया और अब वो हमसे मदद मांग रहा है क्योंकि हमने अच्छे से इस चीज को पढ़ लिया है। तो क्या आप उसकी मदद कर पाओगे? तो चलिए क्वेश्चन पूछा है, first question, identify the labels A B C D E and F. यानी कि आपको आइडेंटिफाई करना है कि ए क्या है, बी क्या है, सी क्या है। इस तरीके से आपको पूरे पार्ट्स के नाम बताने हैं। तो इजी है ना। ए हमारा क्या है? ए हमारा माउथ है, बी हमारा इसोफेगस है, सी हमारा लीवर है, डी हमारा क्या है, स्टमक है, ई क्या है, ई ये बीच में आपको क्या दिख रहा है, ये है हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन, और ये एफ इसको पॉइंट कर रहा है तो ये तो हमारा लार्ज इंटेस्टाइन है। यही आपका आंसर है कि ए हमारा माउथ है, B oesophagus, third liver, fourth stomach, then pancreas and large intestine. Not pancreas, इधर प्रिंटिंग मिस्टेक हो गई है। ये जो ई है वो क्या है हमारा, ये हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन है। ओके, ये रॉन्ग ऑप्शन करेक्ट करेक्ट आप कर लेना ओके स्मॉल इंटेस्टाइन है इसका आंसर आपको पता ही है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा name the secretion released by the labile C यानी कि लेबल सी क्या रिलीज़ करता है? यानी कि लेबल सी क्या है? हमारा लीवर है। लीवर क्या? लीवर एक ग्लैंड है तो वो कुछ ना कुछ रिलीज़ करता है। तो वो क्या रिलीज़ करता है? हमने देखा था। वो रिलीज़ करता है बाइल। बाइल हमने देखा था ना, वो रिलीज़ करता है बाइल जूस। तो यही इसका आंसर है कि वो रिलीज़ करता है बाइल जूस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस को देखते हैं। अब थर्ड क्वेश्चन है हमारा, इसमें हमें बताना है the complete digestion of food takes place in dash यानी कि फ़ूड का डाइजेशन कहाँ पे कंप्लीट हो रहा है। तो ये हम सभी को पता है कहाँ पे कंप्लीट होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर फाइनली फ़ूड डाइजेस्ट हो जाता है और वहीं से एब्जॉर्ब भी हो जाता है विली के थ्रू। ओके, तो हमारा आंसर क्या होगा, स्मॉल इंटेस्टाइन। स्मॉल इंटेस्टाइन में खाना जाके फाइनली डाइजेस्ट हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है डाइजेशन हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर। ओके, ये वन मार्क्स के लिए भी इंपॉर्टेंट था। और ये देखिए केस स्टडी क्वेश्चन में भी आपको कैसे घुमा के पूछ लिया। ओके, तो अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what would be the role of labile part F, यानी कि जो एफ वाला पार्ट है, ये एफ वाला पार्ट क्या है, ये हमारा लार्ज इंटेस्टाइन है। तो इसका काम क्या है ये आपको बताना है। तो ये क्या करता है हमारा एब्जॉर्ब हेल्प करता है एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर में। हमने देखा था जो भी अब अनडाइजेस्टेड फूड होगा वो लार्ज इंटेस्टाइन से पास होगा। तो इसमें जब वो पास होगा ना तो लार्ज इंटेस्टाइन क्या करेगा, उसमें जो भी एक्सेस ऑफ वाटर होगा उसको वो क्या कर लेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा, ताकि हमारे बॉडी से पानी वेस्ट ना हो जाए। हमारे बॉडी को वाटर की रिक्वायरमेंट है तो लार्ज इंटेस्टाइन ध्यान रखता है कि हमारे शरीर से पानी बाहर ना चला जाए ज़्यादा, इसलिए वो पानी को एब्जॉर्ब कर लेता है। यही इसका फंक्शन है। तो ये हमारे केस स्टडी चारों हमने डिस्कस कर लिए। तो हमने देखा कि किस तरीके से केस स्टडी क्वेश्चंस को हमें बोर्ड्स एग्जाम में अटेंड करना है। जिस तरीके से मैंने आपको बताया कि आपको पहले रीड करना है, फिर बाद में वन बाय वन सारे क्वेश्चंस को अटेंड करने हैं। बोर्ड्स में भी आपको इसी तरीके से पूछे जाते हैं केस स्टडी क्वेश्चंस, और इसी स्ट्रेटेजी के साथ आपको बोर्ड्स में एग्जाम को अटेंड करना है। तो चलिए अब कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देख लेते हैं। केस स्टडी क्वेश्चन तो हमने देख लिया, हमने ये भी जान लिया, स्ट्रेटेजी जान ली कि किस तरीके से आपको पहले पैराग्राफ को आराम से एक बार रीड कर लेना है। ये भी नहीं कि उसको आप बार बार रीड कर रहे हो, एक बार आराम से रीड कर लो, उसके बाद उसके वन बाय वन क्वेश्चंस को अटेंड करते जाओ। वन मार्क्स की तरह क्वेश्चंस होते हैं चारों, चारों को आपको अटेंड कर लेना है और एक केस स्टडी से आपको पूरे फोर मार्क्स मिल जाएँगे। तो चलिए हम अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। हो सके तो इन क्वेश्चंस के लिए आप एक नोटबुक बना लो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस नोटबुक, ओके, उसको आप हेडिंग दे दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ताकि आप जब भी बोर्ड्स के लिए प्रिपेयर करो तो उन क्वेश्चंस को आप एक बार देख सको। तो चलिए हम क्वेश्चन देखते हैं। How is small intestine design to absorb digested food, यानी कि हमें बताना है कि स्मॉल इंटेस्टाइन किस तरीके से डिजाइन है ताकि वो खाने को एब्जॉर्ब कर सके। तो हमने देखा था स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर क्या प्रेजेंट था, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, जिसे हमने क्या बोला था, विलाय। ओके, तो विलाय क्या करता है, जो भी डाइजेस्टेड फूड होता है उसको वो एकदम आराम से सोख लेता है, एब्जॉर्ब कर लेता है। और विलाय के अंदर क्या प्रेजेंट था, ब्लड वेसल्स। फिर वो सोख के उसे ब्लड में पास कर देता है ताकि ब्लड हमारे हर बॉडी के सेल तक पहुंचा सके। ब्लड हमारे ऊपर से लेके नीचे तक हर बॉडी पार्ट्स के सेल तक ब्लड जाता है, तो इसलिए वो हर सेल तक इस फूड को पहुंचा सके, तो इसलिए जो विलाय है वो खाने को एब्जॉर्ब कर लेता है और फिर वो ब्लड को दे देता है। तो इस तरीके से हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन डिजाइन होता है। चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। इसका आंसर है walls of small intestine has finger like projection called villi. To increase surface area the food is absorbed by villi and brought into the blood. जो मैंने आपको बताया कि जो स्मॉल इंटेस्टाइन है उसकी इनर वॉल पे क्या प्रेजेंट होता है, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, जिसे हम क्या नाम देते हैं, विलाय। ओके, और ये विलाय क्या करती है, सरफेस एरिया को बढ़ा देती है। एक ऐसे ये विलाय है तो ये अपने चारों तरफ से खाने को एब्जॉर्ब करेगी, तो इसने सरफेस एरिया बढ़ाया ना, जो वो स्मॉल इंटेस्टाइन सिर्फ ऐसे होता तो कितना कम फूड एब्जॉर्ब होता, पर इसमें फिंगर लाइक बहुत सारे प्रेजेंट है तो वो सारे मिलके ज्यादा ज्यादा फूड को एब्जॉर्ब करते हैं। तो इस तरीके से सरफेस एरिया बढ़ गया और ये जो खाना विलाय ने एब्जॉर्ब किया वो सीधे कहाँ पे जाएगा, वो ब्लड के अंदर चला जाएगा, ताकि ब्लड हमारा ऊपर से नीचे तक हर जगह वो डाइजेस्टेड फूड को पहुंचा सके, हर सेल तक पहुंचा सके। था ना ये इजी क्वेश्चन, और ये ऑल इंडिया 2016 का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे नोट कर लो। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है how do autotrophs obtain carbon dioxide and nitrogen to make their food, और ये ऑल इंडिया 2008 का क्वेश्चन है। इसमें हमें बताना है कि जो ऑटोट्रॉप्स या फिर प्लांट्स होते हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन को कैसे ऑब्टेन करते हैं अपने खाने को बनाने के लिए। तो सबको पता है कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ से आता है, हमारे इन्वायरमेंट से आता है, जो हमारा एटमॉस्फेयर है वहां पे कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट होता है और प्लांट में वो डिफ्यूजन की मदद से चला जाता है। और ये प्लांट के अंदर जाता कैसे कार्बन डाइऑक्साइड, स्टोमेटा की मदद से। मैंने बताया था ना, प्लांट के लीफ में पोर्स प्रेजेंट होते हैं जिसे हम क्या बोलते हैं, जिसे हम स्टोमेटा बोलते हैं। तो स्टोमेटा की मदद से एटमॉस्फेयर से कार्बन डाइऑक्साइड अंदर जाता है। और नाइट्रोजन कहाँ से जाता है, इसके आपने नाइन्थ स्टैंडर्ड में पूरी साइकिल पढ़ी है। ओके, तो आपको टेंथ स्टैंडर्ड में अगर ये आ जाए तो आपको क्या लिखना है, ये सॉइल से जाएगा। तो आंसर देख लीजिए, कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो इन्वायरमेंट से जाएगा डिफ्यूजन की मदद से, और ये कौन से पार्ट से जाता है, स्टोमेटा की मदद से कार्बन डाइऑक्साइड प्लांट के अंदर प्रवेश करेगा, एंटर करेगा। अब जो नाइट्रोजन है वो कहाँ से जाएगा, वो नाइट्रोजन जाता है सॉइल की मदद से। ओके, तो ये थे क्वेश्चंस आज के।
तो इस वीडियो में हमने बहुत से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखा और ऐसे और वीडियोस आ रहे हैं ओके तो नेक्स्ट जैसे सेशन में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं Assertion Reason क्वेश्चंस। ये एक one type of the question है जिसमें कि बहुत से स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इसकी भी मैं आपको प्रैक्टिस करवाऊंगा ताकि इसमें आप बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो। तो ये वीडियो आप तक टाइम से पहुंच जानी चाहिए। तो अभी कर लो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि वीडियो आते ही आपके फ़ोन पे नोटिफिकेशन आ जाए और आप ये क्वेश्चंस को देख सको और बोर्ड्स के लिए अपनी प्रिपरेशन एकदम तगड़ी कर सको। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम डिस्कस करेंगे important assertion and reason questions और मैं आपको बताऊंगा, स्ट्रेटेजी बताऊंगा कि किस तरीके से इन क्वेश्चंस को हम अटेंड करते हैं। So take care and bye bye.